नवस्कार मैं आसी स्पाटक आप सभी का श्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में सबसे पहले जितने लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को जरूर सेयर करें और जो बच्चे नए हैं वो चैनल को जरूर सबस्ट्राइब कर लें राजस्थान में जो सबसे बंपर वेकेंसी आपकी आई है कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की बेसिक कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का बैच परिक्षा प्लस टीम के द्वारा स्टार्ट कर दिया गया है अगर आप इच्चुक हैं अगर इस कोर्स से आप जुड़ना चाते हैं तो आपको ये जो मैं प्रोसीजर बता रहा हूँ उस प्रोसीजर के हिसाब से आप इस कोर्स से जुड़ सकते हैं पूरा स्लेबस के एकॉर्डिंग A to Z जितने भी आपके स्लेबस दिये गए हैं खास कर जो पेपर 2 है उसके एकॉर्डिंग आपको यहाँ पर तयारी कराई जाएगी तो पेपर 2 के लिए जो लोग भी इच्चुक हैं जिने नहीं मिला है क्योंकि आपका जो कम्प्यूटर का स्लेबस है वो काफी ब्रॉड है ठीके वो आपको हर जगर मिलेगा भी नहीं कि जिस एकॉर्डिंग उसने स्लेबस डिसाइड किया है आप देख रहे हो बी टेक को किया है, BCA को किया है, MCA को किया है तो जाहिसाई बात है उसके लेबल के कॉर्डिंग आपको कहीं जिस स्लेबस नहीं मिलेगा, पॉइंट टू पॉइंट, क्योंकि questions भी आपके बहुत अच्छे पूछे जाएंगे, वो basic questions नहीं आएंगे कि input device क्या है, output device क्या है, जनरली जो आपका स्लेवर से उससे अच्छे-च्छे कोश्चन्स पूछे जाएंगे अगर आप बैच से जुढना चाहते हैं तो आपको क्या करना है 12 तरिक से ये बैच स्टार्ट है आपको मैं बताऊंगा कि बैच में क्या-क्या दिया जाएगा ठीक है आप परिक्षा प्लस अप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड गरके वहाँ पर आपका कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का बैच है जो इस समय लाइफ चल ला है और उस पे 50% का ओफ दिया जा रहा है 799 में पूरा संपूर पेपर टू आपको करा दिया जाएगा इसकी क्लासेज जो होगी जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है इसको खुद मैं ही पढ़ाँगा और मेरे कई वीडियो आपके कंप्यूटर के पढ़े हुए हैं जो मैंने ASI में भी मैंने इतना अच्छे से पढ़ाया था बच्चो को कि वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे जो है मैंने द्वारा कंप्यूटर पढ़ाया जाता है को सारे वीडियो आपके यूटूब पे मिल जाएंगे यह बारा तारिक से आपको रातरी 8 बजे यह बैच जो है सुरू होगा और कंप्यूटर सब्जेक्ट से सुरू होगा ठीक है यह ध्यान रखेगा तो 12 बजे मत बोलिएगा मैं आपके सामने मिलूँगा ठीक है कब 12 तारिक को ठीक है 8 बजे अब यहाँ पर देख लेते हैं कि बैच में आपके क्या-क्या होगा तो बैच में आपके कंप्यूटर की जो होगी वो लाइफ क्लासेज मिलेंगी ठीक है जो आपका पार्टिक रम है उसके एकॉर्डिंग और जो आपके पेडगोगी का पोर्षन है और mental ability का जो पोर्षन है उसकी आपकी VOD क्लास मिलेगी मतलब recorded classes आपको दी जाएगी मतलब paper 2 में मैं कुछ शोड़ूँगा नहीं आपका सिर्फ computer ही नहीं आपका जो पेडगोगी वाला पार्ट है और जो mental ability है reasoning वो भी मैं आपको complete कराऊंगा साथी साथ computer के और आपके जो पेडगोगी और reasoning का section है उसका sectional test होगा जो आपका 10 प्लस लिखा और most मैं इसको 20 करा दूँगा ठीक है यह 20 के अप्रोक्स आपको sectional test में करा दूँगा सभी की PDF आपको मिलेगी जो notes है ठीक है यह द्यार नखिएगा जो notes आपको दिया जाएगा आपके syllabus के according दिया जाएगा आपको कहीं से क्योंकि किताबे भी नहीं जल्दी मिलेंगी इसकी syllabus जैसा ऐसा दिया गया है और कहीं किताबों पा भी गए तो उसमें इतना detail रहेगा कि समझ नहीं पाओगे कि कौन सा पढ़े कौन सा छोड़ दे ठीक है language इतनी बात किया गया क्या language में सभी programming पढ़ने लगोगे तो 6 माईना उसी को पढ़ते नहीं कर जाएगा किस topic से कैसे question बन सकते हैं खासकर आपके level में वो सब में बताऊंगा ठीक है तो यह सब चीज़े आपको मिलेंगी अब course से कैसे जुणना है उसको ध्यान लिए course से जुणने के लिए आप registration यह number दिख रहे हैं आप 99 99 70 80 इस पर call कर सकते हैं वहाँ पर जैसे डाउनलोड करके आप registration करेंगे सबसे पहले blue color में आपको वहाँ पर दिखेगा computer instructor batch और जो यह computer instructor batch है वो basic के लिए है senior के लिए नहीं है basic instructor के लिए paper 2 के लिए है ठीक है जो paper second है आपका उसके लिए तो आप इसको join कर सकते हैं play store से आपको pressure plus app डाउनलोड करन यह और आपको computer instructor का batch दिखेगा और दूसरा तरीका यह है अगर और डीटेल इस batch के बारे में जानना चाहते हैं तो आप join instructor करके WhatsApp कर दीजिए इस नंबर पर 945 000 6007 9129 697080 यह आप call भी कर सकते हैं तो आपको पूरा procedure बता दिया जाएगा तो जल्द से जल्द आप लोग जु तो मुझे 15 मईतों कौने प्रोक्स लगेगा कि मैं पूरा आपका sliver zone complete करा दूँगा तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद